हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Peter Pan collar blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर। 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग और मेन Fabric दोनों हमने यहाँ पर 80 cm लिए हैं और जो मेन Fabric है वो नेट Fabric लिया है। इसकी कटिंग पहले लाइनिंग पर करेंगे। तो blouse की टोटल लेंथ रखनी है 15 इंच, 1 इंच इसमें प्लस करना है तो हम 16 इंच ले रहे हैं। शोल्डर लेना है 7 इंच और आर्मोल लेना है 6.5 इंच। यहाँ पर अब हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है तो 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच और 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। हम फ्रंट पार्ट की कटिंग कर रहे हैं और नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा ले लिया है टक्स के लिए। 1 इंच से आर्मोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमने फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर ली है और अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इसके जो हुक है वो हम बैक में रखेंगे। तो यहाँ पर फ्रंट पार्ट के लिए जो शोल्डर था वो 7.7 इंच लिया था हमने। हाफ इंच हमें यहाँ पर बढ़ाकर लेना है क्योंकि आई हुक की पट्टी के लिए हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है यहाँ पर। आर्मोल 6.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट और 2 इंच प्लस किया है मार्जिन का। टोटल लेंथ ले लेनी है 16 इंच। नीचे से लाइन को ड्रॉ करना है और जो हमारी वेस्ट है वो 28 है, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच, 2 इंच मार्जिन का और 1 इंच टक्स के लिए। साइड से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। 1 इंच से आर्मोल की साइड गुलाई देनी है। इन दोनों पार्ट्स को हम कट करेंगे। कट कर लिया। ये बैक पार्ट है, ये फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट पर प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है। तो यहाँ से हम मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। टक्स पॉइंट लेना है 10 इंच पर। प्रिंसेस कट का शेप देना है और यहाँ पे टक्स की मार्किंग करनी है। तो एक साइड से हम हाफ इंच पर करेंगे, एक साइड से हम 1 इंच पर करेंगे। लेंथ में हमें इसे 3 इंच ले लेना है और इस तरीके से शेप देना है। इसे हम कट करेंगे। तो देखिए इसे कट कर लिया है। मेन Fabric पर कट करना है। मेन Fabric पर भी कट कर लिया है। अब स्लीव्स हम इसकी बाद में कट करेंगे। तो देखिए हमने इन पार्टों को स्टिच कर लिया है Lining Fabric के साथ। नेक की विड्थ हमने यहाँ पर 3 इंच ली है। नेक की जो लेंथ है वो भी हम 3 इंच ले रहे हैं। इस तरीके से राउंड शेप देते हुए हमें इसे कट करना है। अब देखिए ओपन पार्ट को हमने स्टिच कर लिया है और Peter Pan collar बना रहे हैं ना, तो हाफ इंच हमने शोल्डर को डाउन कर लिया दोनों ही साइड से। जो बैक का है उसे भी हम डाउन करेंगे।
अब प्रिंसेस कट के जो पार्ट है वो हमें स्टिच करना है तो इस तरीके से रखेंगे और इन्हें स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, नीचे के साइड पट्टी लगाएँगे पट्टी लगाएँगे तो पट्टी की जो विड्थ है वो हमने 1.5 इंच रखी है। और एक स्टिच पट्टी के ऊपर से कर लेना है और पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पट्टी को लगा लिया है हमने और यहाँ पर 0.75 इंच की आर्मोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो जब भी बोटनिक blouse बनाएं, जब भी 0.75 इंच की ही गोलाई दें। और देखिए अब यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाएंगे फ्रंट पे, तो पेपर पेस्टिंग लिया है और यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है इस पर। तो देखिए हम ये थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे और थ्री इंच का हाफ लेना है हमें 1.5 इंच, तो 1.5 इंच पर भी एक मार्किंग कर लेनी है। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे 0.75 इंच की और यहाँ पर हमें लीफ शेप दे देना है। ये देखिए इस तरीके से। और अब इसे हमें कट करना है, तो साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हम इसे कट करेंगे। कट कर लिया, Lining Fabric पर पेस्ट कर लिया, साइड से फोल्ड कर लिया, सेंटर पर लाइन भी ड्रॉ कर ली है। अब जो blouse है उसके भी सेंटर पर एक लाइन ड्रॉ कर ली है और सेंटर को सेंटर के ऊपर रखते हुए सेंटर से हम एक रफ स्टिच करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया और अब हम जो हमारी डिज़ाइन है हम इसे स्टिच करना है। अब जो डिज़ाइन का एक्स्ट्रा Fabric है सेंटर का उसे हम कट करेंगे और पूरी डिज़ाइन पर कट लगाएंगे। देखो अंदर की साइड पलट दिया है इसे, फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया। बैक पार्ट की नेक की विड्थ हमने थ्री इंच रखी है और यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो हमने रखी है ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच। एक बॉक्स बनाया हमने यहाँ पर और उसमें शेप दे देना है इस तरीके से और इसे हमें कट करना है।
ये देखिए, तो इसे हमने कट कर लिया। और अब ये क्रॉस में हमने पट्टी कट की है नेक पर लगाने के लिए। तो सेंटर से इसे कट कर लेना क्योंकि आई हुक की पट्टी लगाएंगे हम सेंटर पर। और यहाँ पर देखिए पट्टी को इस तरीके से लगा लेना है। पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे और एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। कट लगाना है पूरी ही पट्टी पर और अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो स्टिच करने के बाद आप इस पर आयरन कर लेंगे तो उसमें और भी ज़्यादा फिनिशिंग आ जाएगी। तो नेट को स्टिच करते टाइम आपको यहाँ पर इजी होगा करना, उसे नेट लगाना, नेट को स्टिच करना। तो देखिए इस तरीके से नेक को, नेट को हम स्टिच कर लेंगे। दोनों ही साइड से नेट को स्टिच कर लिया है और अब दोनों को इस तरह से रखेंगे और नेक को कट करेंगे। तो यहाँ पर हमें कॉलर लगानी है, तो जो बैक पार्ट है वो हमें छोटा ही लेना होगा। तो जो विड्थ है उसकी वो थ्री इंच रखेंगे, लेंथ हम वन इंच ही रखेंगे क्योंकि कॉलर लगानी है। ये देखिए शोल्डर को डाउन भी कर दिया है हमने। और अब हम यहाँ पर हुक की पट्टी लगाएंगे। तो देखिए पट्टी को डबल कर लिया है और इस तरीके से स्टिच कर लेना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। तो हुक की पट्टी लगकर कंप्लीट हो गई है और अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो ये जो पट्टी है उसे विड्थ में 2.5 इंच लिया है, नीचे के साइड रखते हुए स्टिच कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे पट्टी को लगा लिया है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर को स्टिच करना है।
शोल्डर को स्टिच कर लिया। अब देखिए पेपर पेस्टिंग लिया और जो हमारा नेक है उसे हमें इस तरीके से यहाँ पर शेड कर लेना है और जो हमारी आई की पट्टी है उसे हमें यहाँ पर मेज़र नहीं करना है, उसे हम बाहर की साइड निकाल देंगे। देखिए इस तरीके से इस तरह से मैंने रखा है और यहाँ पर इसकी इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा बढ़ाते हुए हमें इसे ले लेना है। तो हमने इसे यहाँ पर बढ़ा लिया है और अब यहाँ पर हमें स्केल लेना है और देखिए इस तरह से मार्किंग कर लेनी है, सेंटर पर नहीं लेना है। इसकी जो वेट है वो हम यहाँ पे टू इंच रख रहे हैं और देखिए इस तरीके से शेप दे देना है हमें। ये देखिए इस तरह से हमने इसका शेप दे दिया है। तो वो जो हमने एफ लिखा है वो हमारा फ्रंट पार्ट है, फ्रंट साइड के पार्ट में आएगा वो। और इस तरीके से साइड से हम स्टिच करेंगे। इसे हमें Lining Fabric पर पेस्ट करना है। Lining Fabric पर पेस्ट कर लिया और देखिए यहाँ पर कॉलर लगाने के लिए दूसरा Fabric लिया है मैंने यहाँ पर blouse की ही मैचिंग का, और यहाँ पर इसके ऊपर हमने रख लिया है और इस तरह से इसको स्टिच करेंगे। तो जो पेपर पेस्टिंग है उसके ऊपर से मैं यहाँ पर स्टिच कर रही हूँ। एक्स्ट्रा Fabric कट कर लिया है और पूरे ही राउंड में हमें कट लगाना है और इसे पलट लेना है। पलट के इसकी जो गोलाई है वो अच्छे से निकालेंगे, गोलाई और कॉर्नर, और इस पर हम आयरन कर लेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
तो देखिए यहाँ पर इस पर आयरन कर लिया। अब जो हमारी कॉलर है उसे हमें रॉन्ग साइड पर रखते हुए स्टिच करना है। तो उसे रॉन्ग साइड पर हम स्टिच कर रहे हैं, हम इसको पलटेंगे तो वो राइट साइड पर आ जाएगी। और इसी तरीके से पूरे राउंड में हमें इसे स्टिच करना है। यहाँ पर भी हमें कट लगाना है। और इसे राइट साइड पर पलट देना है। इसके ऊपर से हम एक स्टिच करेंगे। ये देखिए, इसे हमने स्टिच कर लिया है। कॉलर हमारी लग कर कंप्लीट हो गई। अब देखिए, बैक जो पार्ट है वहाँ पर मैंने इसमें टक्स और मैं पट्टी लगाना नहीं लगाया था मैंने यहाँ पर, तो हमको पट्टी लगा लेनी है। टक्स हमने फोर इंच का लिया है। जो बैक आर्म होल है उसे मेज़र करना है, तो ये आ रहा है एट पॉइंट फाइव इंच। तो स्लीव्स को कट करेंगे तो स्लीव्स की जो लेंथ है वो थ्री इंच रखनी है और वन इंच प्लस कर लिया है, फोर इंच लिया है। आर्मोल था एट पॉइंट फाइव इंच तो वही ले लिया है और टू पॉइंट फाइव इंच पर स्लीव्स को हमें डाउन करना है। इस तरीके से स्लीव्स का शेप भी दिया। तो जब भी थ्री इंच की स्लीव्स होती है तो फ्रंट के लिए हम एक्स्ट्रा कट नहीं करते हैं। और यहाँ पर हम इसे फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब स्लीव्स को यहाँ पर हमें स्टिच करना है।
दूसरी स्लीव्स भी स्टिच करेंगे इसी तरीके से और एक स्टिच इसके ऊपर इस तरीके से कर लेना है ताकि जो stitching का Fabric है वो नेट के साइड पर ना दिखे। वो नेट के साइड पर दिखता है तो अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया है। अब सेंटर पर पिनअप करना है और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। दोनों ही साइड से स्टिच करेंगे और एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे। और blouse को हमें उल्टा करना है और साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से। अब हमें यहाँ पर फिटिंग लगानी है तो सेंटर से हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। फोर्थ पार्ट है 8.5 इंच और वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है सेवन इंच। स्लीव्स राउंड है हमारा यहाँ पर ट्वेल्व, उसका हाफ लेंगे सिक्स इंच। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हम यहाँ पर फिटिंग लगाएंगे। दूसरी साइड भी इसी तरीके से फिटिंग लगानी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये स्टाइलिश Peter Pan blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.